Hello students, आज हम class 3rd EBS में chapter 11 पढ़ रहे हैं, यह हमारा वीडियो A4 है, देखो आप बिच्चों travel time हम पढ़ रहे थे, मैंने आपको देखो यह इस chapter के अंदर यह travel time, यहां तक हम बग बेश चुके हैं, land transport name आपको करने थे, आप आप देखिए, I hope आप कर चुके होंगे, land transport name learn and write हमने work दिया था पहले, तो जो land transport name थे, वो आपको learn करने हैं, आप आप आगे देखिए, match the following vehicles to their wheels, आपको match करना है, यह vehicles दे रखे हैं, इदर यह wheels दे रखे हैं, आपको इन vehicles से इन wheels को match करना है, कि जैसा cycle का wheel कौन सा है, यह वाला आप इसे match करेंगे, इसी तरह car का wheel कौन सा है, car का पईया, यह वाला है, इससे match करेंगे, horse यह वाला है, scooter का यह वाला है, इसी तरह आप इनको match कर देंगे, आप अपने आप self करेंगे इसको, लीज्ट देखिये different आगे पढ़ते हैं different vehicles have different number of wheels अलग अलग जो vehicle होते हैं उनके अलग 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 प्रकार के पही होते हैं some vehicles have two wheels कुछ vehicles के दो पही होते हैं some have four wheels, कुछ के चार पही होते हैं and some have six wheels, कुछ के छह पही होते हैं the local train in Mumbai अब आप देखिए बच्चों जो लोकल ट्रेन होती है मुंबई में चलने वाली वो को लोगों की क्या होती है लाखो लोग जो होते हैं वो हर दिन ट्रेवल करते हैं किन से करते हैं अब दिन ईडियम होती है।野 वोम की यहां डिश्रय करते हैं वो खू करता हैं मेरी पॉप्लिय को कें औरव सब्सक्रेवल करते हैं next पढ़ेंगे हम देखो air transport air transport पढ़ रहा है हमने अभी क्या पढ़ा था land transport के बारे में आगे हम पढ़ रहा है air transport देखिए aeroplane and helicopters are vehicles that travel in air aeroplane और helicopter जो होते हैं वो ऐसी vehicle होते हैं जो हवा में travel करते हैं हवा में यात्रा करते हैं they are the faster means of travel fastest means यह दो aeroplane और helicopter है यह क्या है travel का यात्रा का बहुत ही fastest means है तेज चलने वाला साधन है aeroplane take pass sensors as well as goods aeroplane जो होते हैं जल्दी से जल्दी क्या करते हैं अपने pass sensors को लेते हैं a helicopter can carry only four to six pupil at one time यानि कि जो helicopter होते हैं यानि कि जो aeroplane होता है उसमें एक बार में बच्चों four to five hundred यानि कि चार से पान सो लोग चार सो पान सो लोग minimum बैट सकते हैं उसमें बैट कर यात्रा कर सकते हैं ठीक है आगे देखो आप water transport क्या है बच्चों आगे water transport है there are some vehicles that move in water like boats, steamers and ships देखिए कुछ vehicles ऐसे होते हैं जो कि पानी में चलते हैं जैसे boats हैं steamers हैं ships हैं ships that carry goods are also cargo ships ships जो होते हैं वो क्या करते हैं carry करते हैं goods को वो cargo ships क्यालाते हैं आगे है submarines submarines are ships that can travel underwater submarines क्या होते हैं बच्चों यह वो होते हैं जो water के अंदर travel करती हैं पानी के अंदर travel करती हैं एफ ferry passengers across a river on a short sea route अब जो ferry होती है वो क्या करती है passengers को के अलावा जैसे नदियों में हैं short sea route है short sea route है sorry उनमें क्या करती है चलती है कौन चलती है ferry ठीके बच्चों आप यह दिखा रखें आपको यह ship है यह boat है और यह submarine अब आपको अब आप आगे देखिए special means of transport सबसे बड़ा जो transport का साधन है वो देखिए वो सॉरी सबसे special जो साधन है transport का देखिए आप देखिए ambulance किसके लिए यूज होती है जो बिमार लोग होते है injured लोग होते है जो ने hospital ले जाने में ambulance का यूज होता है आगे देखो पुलिस जीप पुलिस मैन जो पुलिस जीप होती है वो पुलिस मैन को ले जाती है फायर इंजन carries fire fights and fighters and special equipment to put out fire ठीक है जो फायर इंजन होते है ये क्या करते है fire fighters को ले जाते है special इनको ले जाते है equipment को आगे देखिए muls and horses are used in hilly areas to carry good and pupil देखिए muls and horses होते है वो hilly areas पर चलते है लोगों के लिए camel होते है are used in desert area desert जो area होते हैं उनमें camel रहिस्तान में camel आद चलते हैं आपको पता है elephant are used in forest areas जो elephants होते हैं वो जंगलों में यूज किये जाते हैं अब आप देखो ambulance, police chief, fire engine, horse, muls and camels, elephant यह सब क्या है बच्चो special means of transport हैं इनके आपको नाम learn करने हैं अपने note book में लिखने हैं थैंक यू आगे का एक्सरसाइज चैप्लर बच्चों हमारा कंप्लीट हो चुका है देखो मैंने आपको यहां तक बढ़ा दिया है चैप्लर कंप्लीट है नेक्स्ट एक्सरसाइज हम इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे थैंक यू